हेलो फ्रेंड्स, मैं Rajneesh Gupta, chemical adviser in one up care private limited, फिर से आपका स्वागत करता हूं। आज के लेक्चर में मैं आप खास कुछ चीज़ें बताने वाला हूं। हमारी कंपनी ने बहुत सारे प्रोडक्ट लॉन्च किए, बहुत सारी सर्विसेज लॉन्च किया है, जिसमें खास तौर से pest control services and cleaning and disinfection हमारा सबसे प्रायोरिटी में पहले स्टार्ट किया गया सर्विस था। अभी अपकमिंग डेजेज में कुछ और भी सर्विसेज आएंगी, उनके बारे में मैं लास्ट में आप लोगों को बताऊंगा। आज आप लोगों को कुछ खास चीज़ें बताने वाला हूं कि हमारी कंपनी और कौन कौन सी सर्विसेज देती है। जी हाँ, ये हमारा जो कंपनी का सेकंड सर्विस का सेगमेंट है, इसमें खास तौर से हमारी कंपनी क्या सर्विस प्रोवाइड करती है वो ध्यान से सुनने लायक बात है, उसको समझेंगे थोड़ा सा। मेन है cleaning and disinfection. Actually ये पूरा सेगमेंट पूरी दुनिया का एक ऐसा सेगमेंट है जो हाइजीन मेंटेन करता है। आज हर एक फैमिली को, हर एक परिवार को cleaning and disinfection की ज़रूरी है। शायद ये वर्ड यूज करते ही आप लोगों को एक मिशन याद आ गया होगा। क्या मिशन? शौचालय से रिलेटेड हमारी गवर्नमेंट ने cleaning and disinfection का एक बहुत बढ़िया अभियान चलाया था, वो भी इसी का एक हिस्सा है। हालांकि हम लोग कॉमर्शियल ये चीज़ें कर रहे हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं समाज को, सोसाइटी को इससे बेनिफिट मिलता है cleaning and disinfection का। तो आज हमारी कंपनी ने जो हालांकि ये सालों से कर रही है, फिर भी ये कैसे काम करती है, क्या करना चाहिए, उन सारी चीज़ों को आज मैं डिटेल में आप लोगों को बताना चाहता हूँ। तो cleaning and disinfection जो अभी इसमें कौन कौन सी चीज़ें आती हैं, एक तो सैनिटाइजेशन है, दूसरा Deep cleaning है, Home cleaning है, society management of the disinfection है। ये सारी सर्विसेज हमारी कंपनी प्रोवाइड करती है। कई बार जब आप सर्च करते हैं कि हाँ cleaning करवाना है तो सिंपल cleaning, तो सिंपल cleaning में क्या कि घर में झाड़ू पोछा लगा दिया, साफ सफाई हो गई, ये cleaning का मतलब नहीं है। cleaning का दूसरा टर्म जो है सबसे इफेक्टिव वो है deep cleaning. Deep cleaning word सुनते ही आपको ऐसा लगता है कि यार मेरा घर तो एकदम है ना चकाचक हो जाएगा, बहुत बढ़िया हो जाएगा वो। लेकिन कैसे पॉसिबल है कि cleaning के साथ साथ हमें क्या करना है कि हमारे घर का एक एक कोना, जहां भी डस्ट है, चाहे जो भी स्पॉट्स हैं, ब्लैक स्पॉट हैं, रेड स्पॉट हैं, कलरफुल स्पॉट हैं, किसी के वेजिटेबल के स्पॉट हैं, डाइज हैं, बच्चों के कलर्स हैं, ये सब गिर गए, उन सारी चीज़ों को साफ सफाई करना, फर्नीचर को क्लीन करना, सोफे को क्लीन करना, कर्टेन्स को क्लीन करना, एकदम नया घर आपका दिखने लगे, ऐसी जो सर्विस है that is called deep cleaning. तो Deep cleaning में जनरली जो केमिकल्स यूज होते हैं वो हमारे घर में यूज होने वाले, जैसे आप हार्पिक यूज करते हैं, ये यूज करते हैं, ये सारी चीज़ें तो उसमें यूज होती हैं टॉयलेट क्लीनर के साथ साथ, लेकिन हमारी कंपनी ने इसको खास एक टेक्निक के लिए कुछ विशेष इंस्ट्रूमेंट के साथ इस सर्विस को लॉन्च किया है। और ऑल ओवर इंडिया में अभी जितनी भी मेट्रो सिटीज़ हैं, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, मुंबई, इन चार शहर बड़े शहरों में लॉन्च किया है। और सेकंड गियर के जो सिटीज़ हैं सेकंड लेवल के, उनमें से जैसे अहमदाबाद है, बड़ौदा है, सूरत है, भोपाल है, जबलपुर है, ऐसी भी कुछ सिटीज़ में हमने ये सर्विसेज लॉन्च किया है। तो cleaning and disinfection एक बहुत ही बड़ा सेगमेंट है। आप लोगों को एक मन गंदा हो जाता है, जैसे कोई चीज़ गंदी रखी हुई है, बदबूदार है, ख़राब है, घर में बदबू आ रही है, है ना। तो ऐसा ख़ास तौर से अपने बरसात के दिनों में देखते हैं कि घर में फंगस लग जाती है तो उसकी बदबू आने लगती है। तो ये सारी चीज़ें अपने किसी को भी पसंद नहीं है। तो इसी प्रोसेस के लिए, इसको हटाने के लिए जो सर्विसेज है उसका नाम है Deep cleaning. तो deep cleaning services में पहले तो जितना हमारा फ्लोर का पोर्शन है, फ्लोर को अच्छी तरह से ब्रोमिंग करना, उसके बाद उसमें cleaning करना, cleaning करने के बाद केमिकल से टाइल्स को वॉश करना, वॉश करने के बाद उसको पेंटिंग करके शाइनिंग लाना, ये सारी चीज़ें। फिर कर्टेंस हैं, कपड़े हैं, जैसे यूटेंसिल्स हैं हमारे किचन के, तो किचन के यूटेंसिल्स को वॉश करना, क्लीन करना, उनमें जैसे ऑयल का स्टिकी लेयर बन जाता है, वो स्टिकी लेयर को हटाना, ये सारी चीज़ें deep cleaning services के अंदर आती हैं। तो ये सारी चीज़ें हमारी कंपनी ने जब लॉन्च किया तो लोगों को कुछ, जैसे कुछ सिटीज़ में कुछ सिटीज़ में हम लोगों ने जब लॉन्च किया तो लोगों को ये काम बहुत पसंद आया और उसी को ध्यान में रखते हुए हमने बड़े बिग सिटीज़ में, मेट्रो सिटीज़ में भी अपनी ये सर्विसेज लॉन्च किया है। तो ख़ास तौर से हालांकि मैं इस कंपनी में केमिकल एडवाइज़र हूँ, तो कौन सा केमिकल कहाँ पर यूज करना, ये सारा सजेशन मैं अपने जो टेक्नीशियंस हैं उनको ट्रेंड करता हूँ और अच्छी तरह से केमिकल का यूज करना, कौन सा केमिकल कहाँ पर यूज होगा, क्योंकि टॉयलेट के क्लीनर्स अलग होते हैं, सोफ़ा का क्लीनर अलग होता है, कर्टेंस के क्लीनर अलग होते हैं और टाइल्स के क्लीनर अलग होते हैं। अभी टाइल्स में भी आपने देखा होगा कई बार कि टाइल्स को हम क्लीन करने जाते हैं तो उसमें स्पॉट पड़ जाता है। आप ज़रा सा भी रिस्क इसमें लेना नहीं चाहते हैं कि कहीं मेरी टाइल्स ख़राब ना हो जाए, तो कौन सा केमिकल यूज करना, क्योंकि हाईली कंसंट्रेटेड अगर किसी एसिड का आपने यूज कर दिया तो पूरी टाइल्स में स्पॉट बन जाते हैं। तो माइल्ड लेकिन मोस्ट इफेक्टिव कौन सा केमिकल होगा, ये सारी चीज़ों का ध्यान रखते हुए हमारी कंपनी Deep cleaning का आ, ये वर्क स्टार्ट कराया है। फिर इसमें Home cleaning की सर्विसेज सब उसी में आ गया। मेन जो इसका दूसरा सेगमेंट है society management of the for the disinfection. इसमें एक्चुअली क्या, अभी बड़े बड़े शहरों में हर जगह क्या है कि सोसाइटी में जैसे मल्टी स्टोरीज बिल्डिंग्स हैं, उनको बैलेंस मेंटेन करने वाला एक व्यक्ति कोई ना कोई हमको स्पेशली अपॉइंट करना पड़ता है। तो ये सारी झंझटों से दूर होने के लिए अभी मैक्सिमम सोसाइटीज़ ने बड़े शहरों में क्या किया है कि किसी ना किसी एजेंसीज को cleaning, deep cleaning and disinfection के लिए पूरा साल भर का एक पूरा management दे देती है। ये पूरी एजेंसी देखिए तो पूरे ऑल ओवर इंडिया में कम से कम हमारे पास चार ऐसे सिटीज़ हैं और लगभग दो सौ प्लस ऐसी सोसाइटीज़ हैं जहां पर deep cleaning and disinfection का वर्क हमारी कंपनी देखती है, एक बहुत ही अच्छे trained, experienced and qualified technicians के साथ। तो उम्मीद करता हूं कि आने वाले समय में जब भी आपको आपके सिटीज़ में हमारी सर्विसेज स्टार्ट होंगी तो इसका आप फ़ायदा ज़रूर उठाएंगे। Thank you.